Hello BL lovers, welcome back to my YouTube channel BL Explation. So guys, आज के इस वीडियो में मैं cherry blossom after winter के एपिसोड 5 को एक्सप्लेन करूंगा। सो, अगर अभी तक आपने इसके पहले के एपिसोड के एक्सप्लेनेशन को नहीं सुना है तो जाके उन्हें देख लीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर करके मुझे सपोर्ट करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एपिसोड के स्टार्ट में हम तेसांगो और हेबुम को सोते हुए देखते हैं। तभी उनके रूम में तेसांगो की मॉम आती है। वो उन्हें उठाने के लिए आई होती है, लेकिन वो देखती है कि आज कितने सालों बाद वो दोनों साथ में सो रहे हैं, तो वो उन्हें डिस्टर्ब नहीं करती और वो वहाँ से चली जाती है। अब हमें दिखाया जाता है कि हेबुम उठ जाता है और वो डाइनिंग टेबल पे जाता है। वहीं पर तेसांगो भी होता है। वो उससे कहता है कि तुम्हारी नींद पूरी हो गई। हेबुम कहता है हाँ। अब हेबुम उससे पूछता है कि कल रात हमने कितनी पी थी, मुझे तो कुछ भी याद नहीं है। ये सुन के तेसांगू को यकीन नहीं आता कि वो सब कुछ भूल गया। अब तो वो उससे पूछता है कि तुम्हें सच में कुछ याद नहीं है। हेबुम कहता है क्या सच में, तो तुम ये क्यों पूछ रहे हो? तेसांगू कहता है कि कुछ याद करने की कोशिश करो, तुम कुछ भूल रहे हो। हेबुम कहता है क्या भूल रहा हूँ, मुझे बता दो। तेसांगू कहता है तुम खुद क्यों नहीं याद करते हो? अब यहाँ से हेबुम सोचता है कि क्या सच में मैंने कुछ ऐसा वैसा किया है। अब तेसांगू कहता है कि तुम खुद ही याद करो, मैं तुम्हें कुछ नहीं बताने वाला, और मैं बता भी दूंगा तो तुम मुझ पर यकीन नहीं करोगे। और ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है। फिर हम रात का सीन देखते हैं, जहाँ हम देखते हैं कि हेबुम अपने बेडरूम में सोने की कोशिश करता है और वो सोने ही लगता है कि तभी उसके दरवाजे पे तेसांगू नॉक करता है। तो हेबुम कहता है क्या तुम हो? अब वो दरवाज़ा खोलता है। हम देखते हैं कि तेसांगू हेबुम की तरफ बढ़ता है और उसे किस कर लेता है। और ये सीन गाइस काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक था। फिर ये दोनों एक दूसरे को किस करते ही रहते हैं और हम देखते हैं कि तेसांगू हेबुम को बेड पे लिटा देता है। और फिर जो होता है वो काफ़ी अनएक्सपेक्टेडली होता है। हम देखते हैं कि दोनों के बीच में काफ़ी रोमांटिक मोमेंट चालू हो जाता है। अब तेसांगू अपनी शर्ट उतारता है, हेबुम उसे देखते ही रहता है और होता अचानक ये है कि ये हेबुम का सपना होता है और वो सपने से जाग जाता है और वो सोचता है कि उसने ऐसा सपना क्यों देखा, क्या सच में हेबुम और तेसांगू के बीच में कुछ हुआ है? वो यही सोचकर दोबारा से बेड में लेट जाता है। नेक्स्ट सीन में हम तेसांगू और हेबुम को स्कूल जाते हुए देखते हैं। अब हम देखते हैं कि हेबुम तेसांगू को कुछ कहना चाहता है, लेकिन वो बार बार कुछ नहीं कह पाता। तभी तेसांगू कहता है कि तुम्हें कुछ कहना है क्या? हेबुम कहता है उसे कुछ नहीं कहना। तेसांगू कहता है कि उसी की गलती है कि वो उसे नहीं कुछ बता रहा। हेबुम कहता है इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं, मैं अगर भूल गया हूँ। तेसांगू कहता है नहीं नहीं, इसमें मेरी गलती है, मैंने तुम्हें कुछ ज़्यादा ही पिला दिया था। अब हम इसके बाद स्कूल में देखते हैं, जहां हम देखते हैं कि तेसांगू और उसका एक दोस्त आपस में बात करते हैं। यह तेसांगू से पूछता है कि अब तुम्हें कैसा लगेगा अगर कोई भूल जाए कि तुम्हारे बीच में क्या हुआ था। ये सुनकर उसका दोस्त कहता है ये कैसा सवाल है, काफ़ी वो उसका मजाक बनाता है। इसके बाद हम तेसांगू, हेबुम और बाकी दोस्तों को साथ में देखते हैं, जहां ये दोनों सब एक दूसरे से बातें करते हैं कि हमें क्या क्या करना चाहिए।
अब हम रास्ते में देखते हैं कि तेसांगू और हेबुम घर की तरफ जा रहे होते हैं। तभी तेसांगू हेबुम से पूछता है, क्या तुम सच में किसी को डेट करने वाले हो? हेबुम कहता है, इससे क्या फ़र्क पड़ता है, जिया ने उसके लिए सिर्फ मीटिंग फिक्स करवाई है, वो चाहता है कि वो नए दोस्त बनाए। अब यहाँ पर तेसांगू कहता है, प्लीज़ किसी को डेट मत करो, उसे अच्छा नहीं लगेगा। हेबुम कहता है, इसमें तुम्हें क्यों बुरा लग रहा है, और हाँ रही बात, मुझे तो कोई भी पसंद नहीं करेगा क्योंकि मैं हूँ ही ऐसा। अब तेसांगू से कहता है कि मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ और उसे आई लाइक यू करके भी कहता है। अब ये सुनकर हेबुम की पूरी दुनिया ही पलट जाती है। अब हेबुम कहता है, क्या सच में? अब तेसांगू फिर उसे कहता है कि चलो हम एक दूसरे को डेट करते हैं। अब ये सुनकर हेबुम हैरान होता है। ये सब सुनकर हेबुम सोच में पड़ जाता है। वो तेसांगू की मॉम का ही ख्याल कर रहा होता है। वो तेसांगू को जवाब देने ही लगता है कि तेसांगू से कहता है कि मुझे अभी तुम्हारा आंसर नहीं सुनना, तुम मुझे बाद में भी बता सकते हो। अब रात में हम तेसांगू की मॉम हेबुम और तेसांगू को साथ में डिनर करते हुए देखते हैं, जहाँ तेसांगू की मॉम पूछती है कि तुम्हारे बीच में वह फिर से लड़ाई हुई। हेबुम कहता है ऐसा कुछ नहीं हुआ। फिर हम देखते हैं कि तेसांगू का डिनर हो जाता है तो वो वहाँ से चला जाता है। अब तेसांगू पार्क में रन करते हुए दिखाया जाता है। रनिंग करके वो घर लौटता है। हम देखते हैं कि हेबुम उसका वेट कर रहा होता है। हेबुम उसे कहता है कि तुम कहाँ थे, इतनी देर से मुझे कुछ बताया क्यों नहीं, और ऐसा बिहेव मत करो। वो वहाँ से तेसांगू वहाँ से जाने लगता है। हेबुम कहता है प्लीज़ ऐसा बिहेव मत करो, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा, और रही बात डेट की तो वो हम नहीं कर सकते। तेसांगू कहता है पर क्यों नहीं, क्या प्रॉब्लम है इसमें? हेबुम कहता है बस कोई ना कोई बात है, मैं नहीं बता सकता। अब यहाँ पे तेसांगू गुस्सा हो जाता है। वो उसे कहता है क्या इस वजह से कि हम दोनों लड़के हैं? हेबुम कहता है ऐसा कुछ नहीं है, बस मैं इस बात से परेशान हूँ, अगर तुम्हारी मॉम को पता चला तो वो कितना डिसअपॉइंट होगी। तो यहाँ पर तेसांगू कहता है क्या सच में तुम सिर्फ मेरी मॉम के बारे में सोचते हो, मेरे बारे में नहीं, तुम्हारी फीलिंग्स का क्या? तो यहाँ पर तेसांगू हेबुम के साथ ज़बरदस्ती करने लगता है। वो उसे पकड़ के किस करने ही लगता है कि पर हेबुम उसे बार बार डिनाई कर देता है। इतने में हम देखते हैं कि वहाँ पर तेसांगू की मॉम आ जाती है। वो उन दोनों को देखकर सोचती है कि ये दोनों लड़ रहे हैं, तो तेसांगू को डांटते हुए कहती है तेसांगू से छोड़ो, और यहाँ से तेसांगू अपने रूम में चला जाता है। नेक्स्ट डे हम देखते हैं कि डाइनिंग टेबल पे तेसांगू को, जो कि फ़ोन चला रहा होता है, तभी उसकी मॉम आती है और कहती है कि मुझे काफ़ी लेट हो रहा है, क्या अभी तक हेबुम नहीं उठा है? अगर वो उठ जाए तो उससे बोलना कि ब्रेकफास्ट कर ले। अब ये देखकर तेसांगू थोड़ा हैरान होता है, तो तेसांगू हेबुम के रूम में जाता है। हम देखते हैं कि हेबुम की तबीयत ख़राब होती है। तेसांगू ये देखकर घबरा जाता है और वो उसकी काफ़ी ज़्यादा टेक केयर करने लगता है। अब हेबुम थोड़ा ठीक हो जाता है तो तेसांगू उसके लिए कुछ लेके जाता है। अब तेसांगू से कहता है कि मुझे माफ़ कर दो कल के लिए। हेबुम कहता है कि तुम्हें मुझ में क्या पसंद है? तेसांगू कहता है इसका कोई रीज़न नहीं है मेरे पास, पर हाँ एक बात है, मैं तुम्हें उस दिन से पसंद करता हूँ जिस दिन से तुम मेरी ज़िंदगी में आए, और तुम मेरे पहले दोस्त थे और इस वजह से मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, और मैं हमेशा से चाहता था कि मैं तुम्हारे साथ रहूँ, तुम्हारी मदद करूँ। तो हेबुम कहता है पर ऐसा नहीं हो सकता, और उसे फिर यहाँ पे तेसांगू कहता है जो भी कल हुआ उसे भूल जाओ और हम अब नई शुरुआत करते हैं। हेबुम कहता है मुझे भी तुमसे माफ़ी मांगनी है, पर हम एक साथ नहीं हो सकते। तेसांगू कहता है मैं समझ सकता हूँ, और ये कहकर तेसांगू वहाँ से चला जाता है।
इसके बाद हम स्कूल में देखते हैं। हम देखते हैं कि क्लास ओवर हो जाती है। हेबुम अपना बैग उठाकर वहाँ से चला जाता है। ये देखकर तेसांगू के दोस्त तेसांगू से पूछते हैं कि क्या हुआ है, तुम दोनों के बीच में फिर से लड़ाई हुई है क्या? तेसांगू कहता है कि तुम दोनों नहीं समझोगे और समझ भी नहीं पाओगे। अब हमें हेबुम को दिखाया जाता है जो कि अपनी फ्लावर शॉप पर काम कर रहा होता है। हम देख रहे होते हैं कि उसका ध्यान काम में नहीं होता है, वो काफ़ी ज़्यादा परेशान होता है। तभी वहाँ पे शॉप की ओनर से कहती है कि क्या हुआ, तुम काफ़ी परेशान रख रहे हो। हेबुम कहता है मैं, मेरे मन में कुछ और चल रहा है। तो उस वो फ्लावर शॉप की ओनर कहती है कभी कभी कुछ चीज़ें ज़्यादा नहीं सोचनी चाहिए, जो होना होगा वो हो जाएगा, पर अपनी लाइफ को अच्छे से जियो। ज़िंदगी का नाम या तो तुम मरोगे या तो तुम जियोगे, यही है। अब हमें रात में दिखाया जाता है। हेबुम अपना मुंह लटका कर घर की तरफ जाता है। हम देखते हैं कि तेसांगू से रोकते हुए कहता है कल से तुम इतना लेट नहीं आओगे, मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मैं चाहे बाहर रहूँगा, तुम घर पे रह के पढ़ाई करोगे। और ये कहकर वो वहाँ से जाने लगता है। तो हेबुम उसे रोकते हुए कहता है तुम्हें भी ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, और रही बात डेट की, मुझे बहुत बुरा लग रहा है, बस मैं यही कहना चाहता हूँ कि मैं तुम्हारे लिए बहुत कुछ फील करता हूँ। अब ये सुन के तेसांगू कहता है क्या तुम ये थोड़ी देर के लिए सोच सकते हो हमारे बारे में, मेरे बारे में, मैं तुमसे कुछ नहीं मांग रहा। और रही बात मेरी मॉम की, अगर वो कन्विंस नहीं हुई तो हमें लास्ट तक उसे कन-, उन्हें कन्विंस करेंगे। हेबुम कहता है चलो ठीक है, और फिर वो उसे अपना लव कन्फेस कर देता है। और यहाँ हम देखते हैं कि अब ये दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे होते हैं। हमें दिखाया जाता है कि स्कूल लाइफ ख़त्म हो जाती है और ये दोनों सीक्रेट ही डेट कर रहे होते हैं, और यहीं पर ये एपिसोड एंड हो जाता है। सो गाइस I hope आपको ये एपिसोड पसंद आया हो। मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट और शेयर करके मुझे सपोर्ट करिए।